हलो इवरुवन वेद्ध के वचेक्व करेंगे एक नया कंजर्ट के बरे में पहले वीडियो में कोस्टिन डाला था किसी को आज हम लोग सवाल करेंगे वह सिंबल को निचे एक प्रोड़क्ट निचे एक एक सेश लिगा है मैं आपको पहले एक बात बता दूं यह कोश्चन एक संदर एकजाम आया है आई एड आडवांस में आया है तो इसका इंपोर्टन्स इसलिए बहुत बढ़ जाता है इस प्रोड़क कैसे बनेगा इस प्रोड़क को किसे मेकानिजम किस मेकानिजम के थूरू हम लोग पा सकते ह है उस मेकानिजम में आपको बताने वाला हूं तो चलो पहले में रेजन का काम बता देता हूं नवेज का क्या होता है इंद इस डिसोसेट होकर हम लोग को इने प्लॉस वीच माइनस देगा इज इस ट्रॉंग बेस स्ट्रॉंग वेस होने के बचे से तो इधर ओ ऑफ माइन लेकिन इधर क्या होगा पहले हम लोग को एक बात क्लियर कर देना चाहिए इधर आल्फा है आफ में पहले वीडियो में मता का रखी है अगर नहीं देख लिए आप ने तो इधर फंक्सिनाल गूर्प COH Allade है इसका जो आलफा कार्बन है इधर आलफा कार्बन को तीन हाइडोजन आटाच है कितना हाइडोजन तीन हाइडोजन है यह तीनो ही आलफा हाइडोजन है उसका नेचर एसेडिक होता है एसेडिक होने के बज़े से जो एनो एच एनो एच का ओएच माइनस इधर एसेड सब्सक्राइब लेकिन इधर आलफ़ा हैड्योजन को अटाक करेगा आफस्टाट करने के बजे से इधर क्या बन जाएगा CH2 minus C double bond OH OH minus क्या करेगा इधर OH minus इधर alpha hydrogen को attack करेगा, abstract करेगा तो abstract करने के बाद यह जो rest part बन जाएगा CH2 minus C double bond OH इधर जो minus charge है, यह minus charge इधर resonance भी कर सकता है लेकिन यह क्या करेगा इधर जो excess formaldehyde दिया हुआ है formaldehyde के carbo-caten पाटाय करेगा मैं बता दिया, पहले से आपको अगर कोई minus carbo-caten को attack करता है तो नुकलियो फैल बन जाएगा अगर कोई minus H plus को attack करता है तो उसको base बन जाएगा base nucleophile difference से equal नहीं है लेकिन उसे difference करने वाले बात क्या है अगर base तभी होगा जब हो H plus को साथ interact करेगा जिस तरह OH इधर H plus के साथ interact करने के बाद H plus किचेगा तो इधर carbon के उपर क्या आजाएगा minus आजाएगा तो इधर minus आगया CH to minus H plus OH मिलकर water बना दिया इधर जो minus से वो formaldehyde को nucleophile के तरफ आटाक करेगा ये क्या बन जाएगा nucleophile बन जाएगा ये base नहीं बनेगा nucleophile क्योंकि ये जो दूसरे वाला formaldehydeo उसके carbon को आटाक करेगा इधर क्या बन जाएगा minus carbon के उपर क्या बन जाएगा plus बन जाएगा तो product इधर लगए क्या आजाएगा इधर आजाएगा CH2 ये क्या हो गया CH2 इधर क्या बन जाएगा O minus CH2 C double bond OH इस तरह ही कुछ product बनेगा उसके बाद क्या हो गया जो इधर जो H plus होगा water में solution में water में O जो water water के H plus इधर आजाएगा तो इधर आजाने के बाद ये क्या हो जाएगा CH2 CH2 OH इधर C double bond OH होगा लेकिन ये जो NOH excess होने के बज़े से क्या होगा ये फॉर्दर ये भी functional होरो में जो alpha carbon है इधर एक hydrogen तो जाकर water बना दिया इधर दो hydrogen है ये दो hydrogen से फिर से एक बार OH मैनस क्या करेगा इस hydrogen को आफ स्टार्ट करेगा आफ स्टार्ट करने के बज़े से क्या बन जाएगा CH- इधर तो CH2 OH बन गया है इधर क्या होगा C double bond OH इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलेंगे आफ लोग को पढ़ा ही करी रखे होगी इस टाइप का आलडल करेंसेसन के बारे में यह जो बन जाएगा क्या बन जाएगा आफ स्टार्ट करने के वाज़े स्टू माइनस होगा फिर से जो इधर फर्माल लेड एक्सस दिया हुआ है तो यह बीच में क्या करेगा अाटाक करेगा फिर स्टाप करेगा फर्माल लेड को इसका प्रमाल लेड लेड आए तो उसका प्राड़ जो आ जाएगा क्या प्राड़त होगा फिर से CH आप देख लेजे CH इधर दर CH2 OH लिखा है पहले से ये पाट इसमें क्या जूड़ जाएगा CH2 माइनस ये क्या हो जाएगा प्लॉस ये हो जाएगा CH2 CH2 O- ये राइट साइट पाट तो कंस्टन्ट है ही तो उसको आप लेख लेजे C double O H फोर्दर इसके अगर आप देख देखे गए तो फॉयर्ट देने के बजे से क्या हो जाएगा इले दिख्ये इसको अगर हाउस में Doll ouv connect हो जाएगा, H+, जाने के बाद एक क्या बन जाएगा, देखी, असानी से, सनौज सकते हैं आप लो, CH, इधर हो गया CH2, इधर को OH है ही, इधर है CH2, और एक क्या बन जाएगा, OH, इधर सी डबल बन, OH, again, here the functional group, here the alpha carbon, here the alpha hydrogen, here also, one alpha hydrogen is available here, so further, इधर OH- क्या करेगा, attack करेगा, upstart करेगा, किसको, H+, upstart करने के बज़े से, इधर क्या बन जाएगा, फिर से, carbon को पर क्या आजाएगा, minus आजाएगा, तो इधर product क्या बन जाएगा, C, CH2, OH, CH2, OH, इधर क्या बन जाएगा, let's see, double ball, OH, इधर क्या बन जाएगा, minus, यह minus फर्दर किसको, आटाक करेगा, formal generate को, क्योंकि यह excess है, excess तो दिया है इससे में, तो यह minus वाला इसको, आटाक करेगा, आटाक करने के बाद क्या हो जाएगा, आप देख लीजिए, बहुत आसानी से, तो इधर क्या हो गया, C, CH2, OH, इधर क्या बन जाएगा, मैं इस तरह लेक लेता हूं, यह भी क्या हो जाएगा, CH2, OH, फिर भी इधर क्या है, एक functional group क्या है इधर एक functional group इसमें क्या होगा पहले देख लीजिए फिर से water अगर इसको ओएच बना लेगा तो यह ओएच हो गया है देखें लागवग हमारा product जैसे बन गया है इधर क्या है CH2 इधर भी क्या है CH2 इधर क्या है CH2 इधर भी है CH2 लेकिन फिर से अगर मैं बोलू इधर डालता हूं इसमें तो क्या होगा ओएच माइनस इधर एसिड का हाइडोजन और नहीं है यह functional group है आलफा कारवन भी है लेकिन इधर आलफा हाइडोजन नहीं है उसके वज़े से ओएच माइनस इधर कोई भी reaction इसके साथ नहीं कर सकता है इसके लिए वो क्या CH211O तो मैंने इधर एक बात बोल देता हूं आपको इधर थ्री अल्डोल कंडेंसेशन करने के बाद थ्री अल्डोल कंडेंसेशन करने के बाद आप लोग को यह product मिल जाएगा लेकिन जो लास्ट वाला इस C211OH को अल्डेट गुरूप को हम लोग को अलकोल में convert करना है त यह का नीजोर व्याक्षन होगा अगर आप लोग को यह वी कूश्यन को सकता है यह जो react करेंगे तो इसमें कितने बार होने वाला है कितने बार कानीजर होने वाला है तो पहले आप समझ लिजे इधर 3-2 अल्फा-इडोजन है जितने अल्फा-डोजन होगा उतने बार आल् तो इसमें क्या आजाएगा जो प्रोड़क्ट बन रहा है इसमें तीन आलड़ प्रोड़क्ट से नजदिक आया हूँ उसके बाद जो प्रोड़क्ट मैं बताने बला हूँ वो होगा कानीजोर कैसे होगा मैं आपको बता रहा हूँ देखिए इधर OH- कुछ भी नहीं कर सकता ह है इसलिए रियाक्शन यह वाला चीज इधर ही रुकेगा जो फॉर्माल लेड़े उसके पास आटाक करेगा कौन आटाक करेगा OH- इधर आटाक करने के बाद यह O- हो जाएगा तो इसका प्रोड़क्ट क्या जाएगा HC O- इधर आ गया क्या H इधर आ गया OH आप लोगों ए यह भूडोडय रियक्शन में हइड्रायडी ट्रांसफर होता है क्या होता है फाइड्रायडडर्स्फयर क्या होता है कानेयजο रियक्शन में Hydrate Transfer होता है इधर ह- O ॡ निकलेगा यह क्या बन गया यह बन गया C Double Bond O HO यह बन गया Formic Acid यह क्या बन गया HC Double Bond O H इधर जो H- Hydrate है ो किसको आटाक करेगा यह जो formal n Stories को आटाक करेगा तो चलिए मैं बता देता हूँ हमाइनस क्या करेगा इधर आटाइक करेगा यह क्या बन जाएगा वैसे समझ लीजिए एज मैंस आटाइक करने के बाद यह क्या बन जाएगा यह बीच बाला कारबन में इधर लिक रहा हूं इधर क्या हो गया CH2 OH निच्छे भी हो गया है CH2 OH उपर भी क्या हो गया CH2 OH देखिए यह जो तीनों ग्रूप सॉस्टिटूट हुए है यह लगवा किसले हो रहे है इधर तीन हाइडोजन आटम को सॉस्टिटूट किया है OH CH2 OH ने उसका आलफाइडोजन साफ्टराइड किया है उसके प्लेस में एक ग्रूप इंटर्डूश हुआ है इस ग्रूप के इंटर्डूशन होने के बाद तो उसके साथ इधर क्या बन जाएगा CH2 OH अगर हाइडलिस कर लेता हूं तो यह बन गया CH2OH लगवाग यह जो स्ट् की आलडल हो रहा है 3 बार आलडल हो रहा है और एक बार कानिजूर हो रहा है क्या हो रहा है कानिज्ओरस co2 र merchandise होरा विएहां को आरहोजन को यो विस में रिफ्रेट नहीं हो सकता वु रत्त आटक यह उसके इसलिए नहीं गया Спियान हशना थे मुनकी श्रींध ड्रीप्लार में ना बहुत ठीट्री ड spaghetti यहाशन ऑड़ता है बेस उस मैनस पर बिच बहुता है इधर बहुत बाल्कि ग्रुम सारे हैं लेकिन इधर वह च्छेश कर सकता है कि छोटा सा मलेकुल है प्लानार मॉलेकुल है ट्राइंगुलार प्लानर एस्पी टू हाइविडेशन सो इसलिए वो प्रोड़क्ट दे दिया तो आपको आसानी से बोता दूँ कि जो सुस्तिक वाला चीज आपको पता रहा है वो सुस्तिक कैसे हो रहा है तो आसानी से यही जो प्रोड़क्ट है आप इसी को कंपर्ट कर देते हैं बीच वबार सी इधर है इसका मतलब यह लाइन लेकली जैए इधर तो सी है ही इधर छी टू छी टू छी टू छी टू छी टू छी टू अगर तक्लिप आपको होगा इस कुछ चिन के अंदर समझाने के दूब बाद में आप मेरे को comment कर सकते हैं thank you for watching thank you all